हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल BAMS lectures में। सो गाइस, आपको पता है जैसे कि हम प्रमाण पढ़ रहे थे तो उसमें हमारे लगभग सभी प्रमाण खत्म हो चुके हैं। तो आज हम कुछ अदर प्रमाण के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन दबाना, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए हम अर्थापत्ति के बारे में जानेंगे। तो अर्थापत्ति क्या होती है? तो देखिए अर्थापत्ति को किसने किसने माना है? तो अर्थापत्ति को प्रभाकर ने, मीमांसा ने और वेदांत ने माना है। चरक संहिता में अर्थापत्ति को अर्थ प्राप्ति नाम दिया। तो आपको पता करना, आपको पता होना चाहिए कि अर्थापत्ति को क्या बोला है, अर्थ प्राप्ति, और अर्थ भी इसी को बोला है। ठीक, तो अर्थापत्ति का देखिए अर्थ क्या है कि एक विषय आपने ऐसा कहा जिससे आपको दूसरे नहीं, आपने उस चीज़ को कहा फिर भी आपको उसका ज्ञान हो गया। मतलब एक विषय को इस तरीके से कहना कि दूसरे विषय को बिना कहे ही उसका ज्ञान हो जाए, तो उसको हम अर्थापत्ति बोलते हैं। ठीक है, देखिए इसका डेफिनेशन क्या बताई गई है, जब एक विषय के कहने से दूसरे ना कहे हुए विषय का ज्ञान हो तो उसे क्या बोलते हैं, अर्थापत्ति। जैसे कि ये मान लीजिए आपके घर में कोई बिल्ली है तो वो किसी बास्केट में रहती है, तो ये बिल्ली बास्केट में नहीं है, क्या इसका मतलब ये है कि वो बिल्ली है वहाँ? क्या इसका मतलब ये कि वो कहीं और नहीं हो सकती? इसका मतलब है कि वो बास्केट में नहीं, इसका मतलब वो कहीं और है, तो वहीं कहीं वो कहीं और है ऐसा नहीं कहा गया है, लेकिन वो बास्केट में नहीं है ऐसा कहा गया है। तो वो बास्केट में ही नहीं है, इससे आपको ये तो पता चल रहा है ना कि वो कहीं और है, यानी एक बात आपने कही जिससे आपको दूसरी बात का भी ज्ञान हो रहा है, तो इसे ही हम क्या बोलते हैं, अर्थापत्ति प्रमाण बोलते हैं। तो conclusion that can be drawn from something although it is not explicitly stated is implication. तो अर्थापत्ति को English में क्या हम बोलते हैं, इम्प्लीकेशन बोलते हैं। तो वो चीज़ जो कि कहीं नहीं गई है एक ब्रॉड वे में, पर उसका कहीं ना कहीं आप उससे मीनिंग निकाल सकते हैं। फिर अर्थापत्ति के भेद के बारे में बात करी गई है तो अर्थ, दृष्ट अर्थापत्ति और सृष्ट अर्थापत्ति के बारे में इसके दो भेद बताए गए हैं। इतने खास इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको बस पता होना चाहिए कि अर्थापत्ति होता क्या है। उदाहरण में देख लीजिए, यह व्याधि संतर्पण साध्य नहीं है, ऐसा कहने का क्या अर्थ है कि यह व्याधि क्या है, अपतर्पण साध्य है, है ना। ऐसा कहा नहीं गया कि अपतर्पण साध्य, लेकिन क्योंकि संतर्पण साध्य नहीं है और मीडियम केवल दो ही है, उपक्रम केवल दो ही है, संतर्पण और अपतर्पण, तो संतर्पण साध्य नहीं है तो क्या होगा, अपतर्पण साध्य। इस रोगी को दिन में नहीं खाना चाहिए, ऐसा कहने से यह अर्थ प्राप्त होता है कि उसे रात में खाना चाहिए, है ना। तो यही है अर्थापत्ति प्रमाण। इसके बाद देखिए अभाव की बात करी गई है, तो अभाव या अनुपलब्धि को स्वतंत्र प्रमाण के रूप में वेदांत, पौराणिक, तांत्रिक और काव्य शास्त्र मानते हैं। अन्य दर्शनों में इसे प्रत्यक्ष और अनुमान प्रमाण के अंतर्गत माना है। ठीक, इसके बाद देखिए अभाव का लक्षण, तो किसी वस्तु का ना होना, ये हम पढ़ चुके हैं। वैसे तो हम अभाव पूरा प्रमाण ही पढ़ चुके हैं। इस प्रमाण में हमें विषयों का क्या होता है, अभाव का ज्ञान होता है। तो इसका डिटेल्ड हम ऑलरेडी एक वीडियो में पढ़ चुके हैं, तो अगर आपको चाहिए तो हमारी प्लेलिस्ट में आप अभाव का वीडियो जो है वो जाकर देख सकते हैं, उसका मैंने वहाँ पर बहुत डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन कर रखा हुआ है।
ठीक है, उसके बाद देखिए संभव। तो संभव को स्वतंत्र प्रमाण के रूप में पौराणिक और तांत्रिक कार मानते हैं। न्याय दर्शन ने इसे प्रत्यक्ष और अनुमान प्रमाण के अंतर्गत माना है। ठीक है, तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि किस प्रमाण के अंतर्गत किसे माना गया है। ठीक है, तो उसके बाद देखिए संभव का लक्षण क्या होता है। जब किसी विषय का वर्णन किया गया है और यदि उस विषय के अन्य सभी सूक्ष्म भागों का भी ज्ञान हो जाए तो उसे क्या बोलते हैं, संभव बोलते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपने केक बोला कि मैंने आज केक बनाया है, ठीक है, तो अब उस केक में क्या मटेरियल लगा, कि क्रीम लगी, ब्रेड लगी, तो इन सब चीज़ों का ज्ञान हमें है ना पहले से, क्योंकि केक इन्हीं सब चीज़ों से बनता है। तो ये चीज़ सभी चीज़ों का ज्ञान हमें पहले होगा, क्योंकि केक आपने बनाया तो आपने इन सब चीज़ों को यूज़ किया होगा। तो बात ऐसी करना जिससे आपको उसके अन्य सभी पहलुओं का ज्ञान हो जाए, उसे क्या बोलते हैं, संभव बोलते हैं। ठीक, चरक संहिता ने संभव को स्वतंत्र प्रमाण नहीं माना है, है ना, ये बात तो हमें पता है, उन्होंने तो केवल चार ही माने हैं। अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए क्या चार चरक ने कौन से चार प्रमाण माने हैं। ठीक है, इसके बाद देखिए संभव के उदाहरण से आपको समझ आएगा। जैसे शोध कहने पर केवल शोध के स्वरूप का ही ज्ञान नहीं होता है, उसकी उष्णता का भी ज्ञान होता है, उसके रक्तवर्ण का भी ज्ञान होता है, वेदना का भी ज्ञान होता है। भले नहीं कहा जाता पर फिर भी अगर आपसे बोला जाए कि कहीं स्वेलिंग है तो आपको समझ में आ जाएगा कि भाई क्योंकि स्वेलिंग है तो उसमें उष्णता भी होगी, वो रेड कलर का भी होगा, उसमें वेदना भी होगी, है ना, अगर किसी नॉर्मल से शोध की बात की जा रही है तो। उसी तरीके से when the word mirror is said we get the knowledge of its glass, wooden frame and other aspects too. ठीक है, इसके बाद देखिए चेष्टा है, तो चेष्टा को आपको पढ़ने की कोई नीड नहीं है इतना ज़्यादा, इट्स नॉट इम्पॉर्टेंट. उसके बाद देखिए परिशेष की बात की गई है। परिशेष का मतलब एलिमिनेट, परिशेष नाम से समझ आ रहा है बचा हुआ, है ना, तो यहाँ पर उसी तरीके से बात की जा रही है। पहले देख लीजिए परिशेष को स्वतंत्र प्रमाण के रूप में केवल काव्य शास्त्र ने माना है और इसको न्याय दर्शन ने अनुमान के अंतर्गत ही शामिल कर लिया है। ठीक है, तो देखिए परिशेष का मतलब क्या है कि बचा हुआ तत्व है ना, किसी समुदाय से जो विषय अयोग्य है उसे अलग कर योग्य विषय को प्राप्त करना क्या होता है, परिशेष होता है। The process of getting desired object by eliminating undesired objects from a group is called parishesha. ठीक, तो मतलब क्या हुआ इसका, जैसे मान लीजिए कि मूंग की दाल और अरहर की दाल, तो अगर आपको मूंग की दाल नहीं भी पता कि कैसी दिखती है, लेकिन अगर आप सारी अरहर की दाल निकाल लेंगे तो उसमें सिर्फ क्या बचेगी, मूंग की दाल। तो वो परिशेष से आपको समझ आ गया ना, तो परिशेष भी एक तरीके से प्रमाण हुआ, उसके थ्रू आप, आपने, आपको ज्ञान नहीं था लेकिन बचे हुए सब्सटेंस से आपको आइडेंटिफिकेशन हो गया ना मूंग की दाल का, है ना। तो उसी प्रकार से उदाहरण में देखिए, अगर किसी ने बकरी देखी है पर भेड़ नहीं देखी है, तो ऐसे व्यक्तियों को भेड़ बकरियों के समुदाय में भेड़ों को ढूंढने के लिए सभी बकरियों को क्या करना पड़ेगा, अलग करना पड़ेगा। ऐसे करने से वह भेड़ों को प्राप्त करेगा, इसे परिशेष कहते हैं।
ठीक, इसके बाद देखिए इतिहास, तो रामायण, महाभारत, वेद आदि में इतिहास प्रमाण का उल्लेख मिलता है। आयुर्वेद में जो है इतिहास को स्वतंत्र प्रमाण, आपने ऐतिह्य का नाम सुना होगा, मैंने आपको बताया था कि ऐतिह्य प्रमाण जो है वो इतिहास ही है। ठीक है, इसके बाद देखिए इतिहास के लक्षण के बारे में बात की गई है कि इतिहास शब्द का प्रयोग दो अर्थों में किया जाता है, एक विगत काल की घटनाएं और दूसरा उन घटनाओं के विषय में धारणा। तो देखिए इतिहास का मतलब वही क्या है, हिस्ट्री, तो पूरा उसके बारे में जानना, ये सब तो ऑब्वियसली प्रमाण में आएगा ही कि भाई पूरी हिस्ट्री के बारे में जानना, क्योंकि आपने हमने अपने पढ़ा था कि आप्तोपदेश भी अपने में प्रमाण है। क्यों आप आप्तोपदेश? क्योंकि वो आपको जो है नॉलेज दे रहा है, राइटफुल नॉलेज। तो जो जो चीजें आपको राइटफुल नॉलेज प्रोवाइड करेंगी वो सभी किस में आ जाएंगी, इतिहास प्रमाण में आएंगी, है ना, यथार्थ ज्ञान की प्राप्ति। उसके बाद देखिए अध्याय सारांश में ये टेबल बनी हुई है। अगर आपका मन नहीं है पूरा चैप्टर पढ़ने का तो ये छोटी सी टेबल से भी आप जो है पूरे की वो कर सकते हैं। जैसे अर्थापत्ति का क्या मतलब है, अभाव का क्या मतलब है, संभव का क्या मतलब है, है ना, उसके लक्षण क्या क्या हैं, किसके द्वारा स्वीकृत है, ये बहुत ईजीली। और सबसे बड़ी बात किस प्रभाव, किस प्रमाण के अंदर उनको माना गया है, जैसे अर्थापत्ति को अनुमान के अंदर, अभाव को प्रत्यक्ष अनुमान के अंदर, संभव को प्रत्यक्ष अनुमान के अंदर, है ना। तो ये सभी आपको पता होना चाहिए कि भाई और किस प्रमाणों के अंदर जो है इनका वर्णन किया गया है। इसी प्रकार से चेष्टा का और इसी प्रकार से जो है परिशेष का। तो ये टेबल आप देख लीजिएगा। अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके जरूर बताएं। और गाइस अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो please like, subscribe and share my channel, क्योंकि आप जितना ज़्यादा कमेंट करते हैं उतना ज़्यादा हमें मोटिवेशन आता है। आप जितना ज़्यादा देखेंगे उतना ज़्यादा हमें पता चलेगा कि हाँ हम वीडियो अच्छा बना रहे हैं। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.